हमारे सभी दर्शकों को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। और हम तो समझते हैं कि ये पर्व, ये त्योहार केवल पर्व न रह जाएं, लेकिन जीवन को बदलने वाले बन जाएं।
हम्म।
जैसे वो शिव शक्तियां हैं जिनकी हम पूजा कर रहे हैं, हम भी शिव शक्ति बन जाएं, क्योंकि वो भी शिव की संतान और हम भी शिव की संतान।
दादाजी, विशेष करके इसे नवरात्र हम कहते हैं और इस नवरात्र में विशेष करके शक्तियों की ही आराधना होती है। तो ये नवरात्र का क्या भाव है, क्या महत्व है, विशेष नवरात्र ही क्यों कहा जाता है इसे?
भगवान जब इस धरा पर आते हैं, शिव जिनका नाम है कल्याणकारी होने के नाते, तो वो सत्य ज्ञान देते हैं, Rajyoga सिखाते हैं, अपनी शक्तियां देते हैं, वरदान देते हैं और बहुत सारी आत्माएं उसको अपने जीवन में धारण कर माया राक्षसों को पराजित कर देती हैं, माया पर विजयी हो जाती हैं।
हम्म, हम्म।
उनमें से अष्टरत्न बहुत प्रसिद्ध हैं, अष्टरत्नों की माला भी है, यानी आठ मनुष्य आत्माओं ने माया को संपूर्ण रूप से नष्ट कर दिया। वो हुए सबसे महान, वो हुई शिव शक्तियां, यानी जिनके पास शिव की शक्तियां थी, उन्होंने माया को पूरी तरह नष्ट कर दिया। तो एक उन्हें बनाने वाला और आठ वो, उनकी यादगार में नवरात्रि मनाई जाती है।
भ्राता जी, विशेष इन नौ दिनों में नौ देवियों की अलग-अलग पूजा होती है। अ, कभी अ, कुष्मांडा देवी की होती है, कभी कालरात्रि की होती है, कभी अन्य देवियों की। तो ये अलग-अलग देवियों की जो आराधना की जाती है, क्या इसके पीछे भी कुछ विशेष भाव है?
यूं तो सभी देवियों ने माया को परास्त किया, पर एक एक देवी ने माया के एक एक रूप को विशेष रूप से परास्त किया। किसी ने काम को जीता, किसी ने क्रोध को जीता, किसी ने लोभ को जीता, किसी ने अहंकार को जीता।
जैसे?
ये सब राक्षसों के रूप में दिखा दिए गए हैं हमारे शास्त्रों में।
जी।
और एक एक देवी ने एक एक महानता को धारण किया, जिसके कारण वो देवियां उस रूप में पूजी जाती हैं।
बिल्कुल, मतलब ये उनके विजय का प्रतीक है कि किस रूप से उन्होंने असुरों पर विजय प्राप्त किया है, उसी के आधार पे ये खास करके दिखाया जाता है।
हाँ, विजय पाई।
भ्राता जी, शास्त्रों में भी कई कहानियां प्रचलित हैं, उन कहानियों के पीछे भी जरूर कुछ ना कुछ भाव तो अवश्य होगा। ये दिखाया जाता है कि जो चातुर्युग हैं उनके अंत में विशेष करके सभी जो भी देवी देवता थे उन्हें असुरों ने परास्त कर दिया और उन्हें अपने कब्जे में ले लिया। और उस समय भी कहा जाता है कि जो नारायण जी हैं वो मोह निद्रा में सोए हुए थे। तो खास करके ब्रह्मा के द्वारा एक आदि शक्ति का जन्म हुआ जिन्होंने नारायण जी को जगाया और नारायण जी ने जाग करके विशेष करके देवताओं को बरी किया, मुक्त किया उन असुरों से। तो ये भी कहा जाता है। तो कई बार ये इस प्रकार के जो आख्यान सुनने में आते हैं, क्या इसके पीछे भी कुछ विशेष भाव हैं?
देखिए, शास्त्रों में, पुराणों में जो भी आख्यान हैं, इनके पीछे बहुत बड़े रहस्य छुपे हुए हैं, लेकिन शास्त्र पढ़ने वालों को या आम विद्वानों को उन रहस्यों का पता नहीं चल पाया।
जी।
उन्होंने सोचा कभी कोई राक्षस रहे होंगे, नारायण जी मोह निद्रा में सो गए होंगे, फिर ब्रह्मा जी ने किया होगा शिव शक्ति को उत्पन्न और उस उन्होंने नारायण को जगाया होगा, देवताओं को मुक्त किया होगा।
हम्म।
तो वास्तव में एक सीधा सा ज्ञान परमात्मा ने आकर सबको दिया। मैं वो अपने दर्शकों के सामने रखता हूँ तो सारी बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। सतयुग और त्रेता युग में हम सभी मनुष्य देवता थे।
हम्म, हम्म।
सभी तो मैं नहीं कहूंगा क्योंकि अब तो संख्या करोड़ों है। उस समय देवताओं की संख्या थी 9 लाख
सतयुग में।
सतयुग में शुरू में नारायण थे विश्व महाराजन, यानी देवताओं के हेड। देवताएं जन्म लिया, जन्म लिया, जन्म लिया। हर चीज में एक गिरावट होती है, हर चीज का एक क्षय होता है, पतन होता है। तो त्रेता के अंत तक आते आते ये देवता विस्मृति की नींद में सो गए। स्वयं नारायण भी, नारायण पहले विश्व महाराजन थे, फिर दूसरे नारायण, फिर तीसरे, इस तरह 8 नारायण बने। ये सब भी विस्मृति की नींद में सो गए। ये नींद है मोह की नींद, इसे कह लें विस्मृति की नींद है ये।
हम्म, हम्म।
द्वापर आया, ये सब मनुष्य बन गए, इनमें मानवता रही, बहुत श्रेष्ठ जीवन रहे। कलयुग आया, कलयुग का घोर प्रभाव होता गया और कलयुग के अंत में काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार का संपूर्ण प्रभुत्व हो गया। जो देवता थे वो सतयुग त्रेता पार करके मनुष्य बने, द्वापर कलयुग पार करते हुए सभी मनोविकारों के वश हो गए। अब सृष्टि चक्र तो चलना था, अब इनको ही असुर कहा गया, मनोविकारों को।
हम्म, हम्म।
ये जो असुरों को दो सींग दिखाते हैं या असुरों का भयंकर रूप दिखाते हैं, ये क्रोध, अहंकार, काम वासना, इन सब के प्रतिरूप हैं।
हम्म, हम्म।
राक्षस और कोई नहीं होते जिनमें ये मनोविकार आ गए, तो ये मनोविकारों को राक्षसों के रूप में दिखा दिया गया।
हम्म। जी, जी, जी।
अब कलयुग के अंत में सब राक्षसों के अधीन हो गए। कैसे देवताओं को पुनः स्मृति दिलाई जाए कि तुम इतने महान हो, तुम देवता थे, तुम्हारे अंदर देवत्व है, इन मनोविकारों को निकाल दो। तो परमात्मा शिव फिर से इस धरा पर आते हैं, उसी के तन में प्रवेश करते हैं जो कभी नारायण थे, उसे जगा देते हैं पहले कि तुम जगो, और उसको नाम देते हैं प्रजापिता ब्रह्मा।
हम्म।
तो उनके द्वारा निराकार शिव सत्य ज्ञान देते हैं। उनके पास आती हैं बहुत सारी कन्याएं माताएं ज्ञान लेने के लिए, और उनमें से कुछ शिव शक्ति बन जाती हैं। शिव की शक्ति को पाकर वो बहुत बलशाली बन जाती हैं और इन मनोविकारों पर विजय पाने लगती हैं और वही फिर देवताओं को जगाने लगती हैं। जागो हे देवात्माओं, तुम जन्म लेते लेते मनुष्य बन गए, शूद्र बन गए, तामसिक वृत्ति तुम्हारे अंदर आ गई, पर तुम तो देवता थे, अपने अंदर छुपे हुए देवत्व को पहचानो। और फिर उनका योग जुट जाता है शिव से, वो शिव से शक्ति ले लेते हैं और सभी देवता शिव की शक्तियों को पाकर, शिव से वरदान पाकर इन सभी मनोविकारों को जीत लेते हैं, यानी इन राक्षसों को परास्त कर देते हैं, देवता मुक्त हो जाते हैं, नारायण जी फिर नारायण पद पा लेते हैं, नारायण जी फिर गद्दी पर बैठते हैं और प्रारंभ हो जाता है सतयुग।
हुँ।
तो ये जो सब सृष्टि चक्र में सत्य घटनाएं घटी हैं, अभी उसको इस तरह लिख दिया गया। और ये भी लिखने का अंतर क्यों हुआ? क्योंकि जब परमात्मा आए और उन्होंने ब्रह्मा के मुख के द्वारा ज्ञान दिया और ब्रह्मा की पुत्रियां पैदा हुई, यानी भारत की नारी ब्रह्मा की मुख संतान बनी, वो शिव शक्तियां बनी, उसके बाद हो गया महाविनाश, कलयुग समाप्त हुआ, सतयुग प्रारंभ हुआ। अभी विनाश इतना भयानक होता है कि उसमें सभी के देह नष्ट हो जाते हैं और सभी आत्माएं पहुंच गई मुक्ति धाम। सतयुग में कुछ आई, सारा का सारा ज्ञान जो कुछ यहाँ हुआ और लोप हो गया। सतयुग बीता, त्रेता बीता, दो युग बीत गए। द्वापर युग में ऋषियों को फिर से वो अंत प्रेरणा हुई कि ऐसा ऐसा कुछ हुआ था कभी, तो उन्होंने उस अंत प्रेरणा जिसे इंग्लिश में इंट्यूशंस कहते हैं, उसको प्राप्त करके शास्त्रों की रचना की। ये बात द्वापर के बाद सब खेल शुरू हुआ।
हुँ।
तो उन्होंने, जैसे आजकल भी बहुत साहित्यकार या नाटककार या फिल्मकार कई चीजें बनाते हैं, सांकेतिक चीजें होती हैं, सिंबॉलिक होती हैं, तो पांचों विकारों को राक्षसों का रूप दे दिया गया। किसी ने कहा वो राक्षसों की जेल में चले गए, किसी ने कहा वो रावण के बंदी बन गए, राक्षसों के बंदी बन गए।
हुँ।
पर सच्ची कहानी सतयुग त्रेता द्वापर कलयुग की ये है।
बिल्कुल, मतलब एक सांकेतिक रूप में कई बातें कही गई हैं जिसे शायद समझने की आवश्यकता है कि इस प्रकार से कोई मधु या कैटभ नाम के कोई दैत्य नहीं थे और कोई 2 दैत्य ही मिलके सारे देवताओं को अपना बंदी बना लें, कई बार ये बात भी समझ में नहीं आती थी और ये बात भी समझ में नहीं आती थी कि कैसे नारायण जी मोह निद्रा में ग्रस्त हो
हाँ, इनका एक बहुत अच्छा रहस्य है मधु।
जी। हुँ, हुँ।
देखिए, काम, लोभ और मोह, ये बड़े मीठे जहर हैं।
जी।
क्रोध और अहंकार जो बड़े भयानक हैं, जिनका रुद्र रूप मनुष्य में आ जाता है जब उसे क्रोध आता है और जब मनुष्य अहंकारी होता है, तो ये पांचों विकारों को दो असुरों के रूप में प्रदर्शित कर दिया गया कि इन्होंने आक्रमण करके सभी देवताओं को बंदी कर लिया, अर्थात सभी देवता इन पांचों विकारों के अधीन हो गए।
हुँ, हुँ, हुँ। जी। हाँ, हाँ, हाँ। अधीन हो गए।